हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to access your Redux store data in our React application. जी हाँ गाइस, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है क्योंकि हमने बहुत कुछ देख चुका है, राइट। जी हाँ गाइस, तो हमने इतना सब कुछ ऑलरेडी देख चुका है, पूरा का पूरा हमारा रिड्यूसर फंक्शन रेडी है, स्टोर रेडी है, हमारा एक्शन क्रिएटर्स रेडी है। तो अब मुझे क्या चाहिए, कल के वीडियो में मैंने कनेक्ट तो कर दिया, कनेक्ट कर दिया रिडक्स को React के साथ। अब हमारा ये जो डेटा है जो मैं यहाँ पे ऐड कर चुका हूँ, वो डेटा मुझे वहाँ पे वन बाय वन डिस्प्ले कराना है कि React एप्लीकेशन में अब आप रिडक्स का जो स्टोर का डेटा है उसको कैसे एक्सेस कर सकते हो। तो वो आप यहाँ पे देख लीजिए। अगेन थोड़ा सा एनिमेशन है, मज़ा आ जाएगा आपको। देखो, अगर आपको React एप्लीकेशन में Redux store के डेटा को एक्सेस करना हो, देन रिडक्स हमें एक हुक प्रोवाइड करता है जिसका नाम है आपका useSelector hook to read data from the Redux store. अगर मैं आपको और दिखाऊं यहाँ पे तो आप देख सकते हो ये उसका सिंटैक्स है कि कैसे आप इस हुक की मदद से डेटा को रीड कर सकते हो in our React application. So ये जो सेलेक्टर फंक्शन है यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। We define a selector function over here, हमने सेलेक्टर फंक्शन डिफाइन की है that takes the entire Redux store state as an argument over here. यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो कि आप यहाँ पे ना एंटायर हमारा जो रिडक्स का स्टोर है उसको गाइस वो एक्सेप्ट कर रहा है एज एन आर्गुमेंट। अब वंस ये जो स्टेट आपने एज एन आर्गुमेंट एक्सेप्ट कर ही लिया है, गेट कर ही लिया है, अब उसके बाद returns the specific piece of data we need. अब इक्वल टू स्टेट डॉट आपका जो भी डेटा आपको चाहिए उस स्टोर के अंदर आप इस तरीके से बहुत इजीली एक्सेस कर सकते हो। मैंने डॉट प्रॉपर्टी इसलिए लिखा क्योंकि हमने एक स्टेट जो है हमारा एक ऑब्जेक्ट है, उसके अंदर एक टास्क है, तो ऑब्जेक्ट के अंदर कुछ भी अगर आप पास करते हो तो प्रॉपर्टी हो ही गया। तो मुझे स्टेट डॉट टास्क में लिखूंगा तो मुझे पूरा वो टास्क का डेटा मिल जाएगा। तो इस तरीके से गाइस आपका ये जो useSelector hook है in our Redux I mean Redux application काम करता है एंड इसकी मदद से अब आप डेटा को रीड कर सकते हो, बेसिकली एक्सेस कर सकते हो। तो चलो हम करके देखते हैं, ठीक है। So this is our app applic app dot J S X file. Inside our app dot J S X component we have a to do component, उसके अंदर मैंने ये सब कुछ रखा है एंड यहाँ पे एक जगह मैंने खाली रखी, that is our unordered list. And यहाँ पे मुझे वो जितने भी मेरे डेटा है उनको मुझे वन बाय वन डिस्प्ले कराना है मेरे एरे के डेटा को, ठीक है। तो सबसे पहले लेट्स गो भैया, let's use our useSelector hook and आपको टॉप पे उसको इंपोर्ट करना है, ये कभी भी मत भूलिएगा। तो मैंने टॉप में उसको इंपोर्ट कर ली एंड मैंने क्या बोला कि ये जो useSelector hook है इसको uh, ये it accept one argument and that is the entire store of our Redux. तो मैं उसको स्टेट मान रहा हूँ, आप चाहो तो इसको स्टोर भी लिख सकते हो, ठीक है, बट uh, ठीक है हम स्टेट ही लिखते हैं। एंड एक काम करता हूँ console dot log and then let's go with our, एक काम करता हूँ यहाँ पे ये नहीं रिटर्न स्टेट ही रख देता हूँ, ठीक है। एंड इसकी जो वैल्यू होगी उसको मैं स्टेट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। So it's a const state, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड ये जो स्टेट है मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि हमें क्या मिल रहा है, ठीक है। तब आपको पूरा आइडिया आ जाएगा कि हमें क्या मिल रहा है यहाँ पे, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे। So this is not, this is ours, inspect console, या सी देखिए यही तो मैं आपको दिखाना चाहता था। देखो React स्टेट है, एक ऑब्जेक्ट मुझे मिल रहा है and that is our task. तो मुझे पूरा का पूरा डेटा आ गया ना यहाँ पे, कितनी ईजीली। मतलब useSelector में अगर अब मुझे एक ऑब्जेक्ट है, ये एक ऑब्जेक्ट मिला जिसके अंदर टास्क एक प्रॉपर्टी है, तो अब अगर मैं यहाँ पे state dot we have a task, वो जो हमारा एरे, अगर ये मैं करता हूँ एंड then इसको एक बार रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो अब आप बहुत क्लियरली देखोगे यहाँ पे कि आ, थोड़ा सा और मैं जूम कर सकता हूँ इसको, ठीक है। देखो यहाँ पे React का जो स्टेट है मुझे अब सिर्फ और सिर्फ एरे मिल रहा है। लेट से मेरे पास अगर दस एरे होते तो मैं उस दस एरे को बहुत इजीली मैप मेथड लगा के वन बाय वन दिखा सकता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से गाइस आप एक्सेस कर सकते हैं now React application. But मैं काम करता हूँ जल्दी से, एंड that is कि ये जो पर्टिकुलर डिस्पैच मेथड है इसको मैं uh, यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। बाय मैंगो ऑलरेडी है, सो एप्पल कोड को हटाओ, इसको भी हटाओ, apple banana and then mango तो है ही ऑलरेडी, ठीक है। चलो ठीक है, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, इस जगह पे एंड then मैं इंस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है। सो मैं अगर कंसोल करता हूँ, so now in my use state, I mean useSelector की मदद से मुझे अब तीन एरे मिल रहा है। देखो एक्चुअल में मुझे ना चार मिलते हैं, बट मैं uh, एक डिलीट भी तो कर रहा हूँ ना वहाँ पे, मैं uh, जो भी हो एक मैं डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से काम कर रहा है। ऑल राइट, अब इस डेटा को मुझे यहाँ पे डिस्प्ले कराना है कुछ इस तरीके से, तो मैं कैसे कराऊंगा, देखो यहाँ पे चलता हूँ एंड एक काम करता हूँ, परफेक्ट, ठीक है। अब ध्यान से देखो, सो मैं क्या करूँगा, पहले तो मैं सिर्फ स्टेट रिटर्न कर रहा था ना, अब मैं स्टेट डॉट टास्क रिटर्न करूँगा एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा इस तरीके से टास्क, ठीक है। This is it, इसकी मुझे कोई नीड नहीं है। ऑल राइट, सो मैं आता हूँ ओवर here, मैं इस तरीके से आता हूँ, we have a task dot, we have a map method, then we have a fat arrow function, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपका करंट टास्क होगा एंड then जो भी आपकी इंडेक्स होगी, we need to return, and then we have a li. इस li में no matter what you we need to pass a key, तो मैं इंडेक्स पास कर देता हूँ। एंड अब सिंपल आपको डेटा पास ही तो करना है। सो मैं पैराग्राफ ले रहा हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेरा इंडेक्स एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Our current task, this is it, ठीक है। इतना अगर मैं करता हूँ, so guys control S save, यहाँ पे चलते हैं एंड या सी मेरा काम हो गया। ये देखो कोई भी प्रॉब्लम नहीं, कोई एरर आई मीन कोई भी एरर नहीं। एंड देखो मुझे मेरा डेटा आ गया, buy T T code, buy banana, buy mango. ये कैसा है, ये देखो ना मुझे मेरा डेटा आ गया है ना। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम, ठीक है। अब लेट्स से मुझे वहाँ पे वो बटन चाहिए, बटन की नीड नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है एक चीज़, एंड दैट इज़, इसको मैं पेस्ट करता हूँ यहाँ पे, that is M D delete for above. And basically ये एक React आइकन्स लाइब्रेरी से मुझे मिलता है, ठीक है। सो React we have icons, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो, कॉपी कीजिए, यहाँ पे आइए इस जगह पे एंड देन इसको पेस्ट कीजिए, N P M install React icon, so three two one and या बूम बोलने वाला था, हो चुका है ये, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये जो है इसको डायरेक्टली मैं गेट कर लेता हूँ एकदम टॉप पे जाके इस तरीके से, ठीक है। द मोमेंट अगर ये मैं करता हूँ सो बूम गाइस सी देख लीजिए मेरा काम हो गया। सो, कितनी ईजिली हमने देखो store, use reducer, I mean not use reducer, reducer, actions, actions creators, then कैसे कनेक्ट करना है रिडक्स को React एप्लीकेशन के साथ, एंड then Redux store का जितना भी डेटा उसको कैसे आप React एप्लीकेशन में एक्सेस कर सकते हो, वो भी मैंने आज आपको इस वीडियो में बता दिया। अब कल के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कैसे अब आप एक्शन को डिस्पैच कर सकते हो, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कि सबसे पहले यहाँ पे अगर आपने कुछ भी टाइप की तो वो डेटा यहाँ पे कैसे ऐड हो रहा है, देन अगर आपने इस पर क्लिक किया तो वो कैसे डिलीट हो रहा है, वो एक्शन है ना, वो मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा कि कैसे अब आप परफॉर्म कर सकते हो। बट आई होप अब यहाँ तक आपने जितना भी देखा तो आपको बहुत अच्छे से समझ गया होगा कि कैसे ये आपका काम कर रहा है एंड रिडक्स कैसे आपका स्टेट मैनेजमेंट में हेल्प करता है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। और next target is seven lakh subscriber, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.